शुक्राना गुरूजी मैं कविता दिल्ली कैंड से अपना सत्संग सारी संगत को शेर करना चाहूंगी सारी संगत को जै गुरूजी शुक्राना गुरूजी जब मैं गुरूजी से जुड़ी मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि गुरू जी से मेरा किस तरह से विश्वास हुआ किस तरह से गुरू जी ने मेरा साथ दिया और मेरा हाथ पकड़ा मैं गुरू जी से दो हजार बारा में जुड़ी मैंने वहाँ एक मार्केट में गई तो वहाँ पर देखा कि गुरू जी का स्वरू था तो मैं देखे बहुत खुश हुई लेकिन उसके बाद मैं जुड़ी गुरुजी से बहुत टाइम बात थी मैं तक्रीबन गुरुजी से जुड़ी दो हजार पंद्रा में पंद्रा में जुड़ी तो मेरे घर एक आंटी जी आई मतलब मेरे रिलेटिव में आंटी जी आई तो उन्होंने मुझे गुरुजी के बारे में काफी सारी बाती की बताया गुरुजी के बारे में पर मैं गुरुजी के बारे में ये सब तो मुझे इतना तो ध्यान था इतना मन था पर मेरे घर में कोई मानता नहीं है मेरे जो ऑंकल जी है वे जो आउंकल जी हैं बेठी थी लेकिन इत्तफा़ यह हुआ कि गुरु जी ने मुझे किस तरह से काफर टाइम बात जोडा लेकिन बहुत इत्तफा़ से जोडा कि जम है 2015 में मेरे एक आउंटी और अंकल जी ने बताया गुरू जी के बारे में तो ना उन्होंने मुझे जब बताया तो कहते हैं कि गुरू जी के मंदीर चलो एक बार आप जाओगे तो सब पर कृपा होगी फिर मैंने उन्हें बुला नहीं आंटी मेरे घर में तुम्हें पता है भई कोई मानता नहीं है तो मैं कैसे जा सकती हूँ और मुझे कोई एगरी भी नहीं करेगा जाने को तो फिर मैं चुप हो गई लेकिन एक बार मेरे ममी का मेरे आंटी का फोन आया ममी और पापा का तो ममी की तबहुत खराब थी तो मैंने उन्हें गुरू जी के बारे में बताया कि आप एक बार वहाँ जाओ तो जब मैंने उन्हें बताया तो वो गए वो गए तो वो कर आया उन्हें काफी अच्छा लगा उन्होंने मुझे बहुत कुछ बताया उनके गुरू जी के बारे में तो फिर उन्होंने मुझे भी फोर्स किया कि तू भी चल गुरु जी के तो मैंने का नहीं, मैं क्योंकि रेंग पर रहती हूं संगत जी तो मैंने बुला कि आभी मेरे को नहीं जाना, अभी मुझे घर शिफ्ट करना है यहां से तो मैं उसके बाद जाओंगी तो मुझे उन्होंने का ठीक है ममी जी ने कहा कि ठीक है कोई नी दो मे Sinne बाद चलना मैंने का ठीक है उसके बाद जब मैं शिफ्ट होई तो मेरे दिमाग से यह निकल गया मैं बूली गई कि मैंने किसी को ऐसे बोला था ममी को ऐसे बोला था या आंटी जी को ऐसे बोला था तो मैं फिर सोच में पड़ गई मैं भूली गई फिर मेरे को जब एक आंटी का आया relative आंटी का फोन आया तो उन्होंने मुझे बोला कि ऐसा है कि बड़े मंदी चलना है गुरु जी के और तुम चलोगी कवीता तुम चलोगी तो मैंने कहा कि हाँ मैं पूशती हूँ अंकल जी से अगर वो एगरी होते हैं तो मैं जरूर चलूँगी अच्छा मेरे को डर था कि मेरे अंकल जी तुम मुझे मना कर देंगे तो उन्हों ने खाँ ठीक है तुम पहले जै गुरु जी बोलती रही और अंकल जी से बात की कि मैं गुरु जी के मंदिर जाओं आंटी का फोना है तो उन्होंने जटी बोला कि तुझे जाना है मैंने का हाँ मुझे जाना है तो उन्होंने का ठीक है तू चली जा तो मैं बहुत खुश हुई जै गुरु जै प्लो मैंनी वा वो पता नहीं कैसे हो गया गुरू जी ने कैसे महर करी कैसे उनका दिमाग पलड़ दिया और जब मैं वहा गई तो मैं बहुत खोश हुई फिर धीरे धीरे काफी चेंज आए गुरू जी ने चोटी चोटी सत्संग बहुत हुए मेरे साथ गुरू जी ने थोड़ी देर से करी लेकिन करी कर्पा और बहुत अच्छे से करी और अब तो गुरू जी को मैं जब भी याद करती हूँ जब भी मन में नाम लेती हूँ तब ही गुरू जी मेरा साथ देते हैं ऐसे ही गुरू जी सारी संगत को ब्लेस करें सब कुछ कर्पा करें जै गुर जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी ये मेरा आज का सत्संग था संगत जी जै गुरू जी शुक्राना गुरू जी इसी के साथ मंत्र जाप करते हैं ओम नमस्षिवाई शिवजी सदा सहाए ओम नमस्षिवाई गुरू जी सदा सहाए ओम नमस्षिवाई शिवजी सदा सहा ओम नमस्यु आए गुरुजी सदासाए जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी